इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया में अगर आप रोबोटिक्स, इंटरनेट ऑफ थिंग्स या साइंस के सेंसर बेस्ड प्रोजेक्ट्स करना चाहते हो तो ऐसे प्रोजेक्ट्स करने के लिए आपको एक माइक्रो कंट्रोलर की ज़रूरत है। जैसे as an example Arduino Uno जो है वो एक इस किस्म का माइक्रो कंट्रोलर है और रास्पबेरी पाई माइक्रोबिट जो हैं वो और भी इसी किस्म के माइक्रो कंट्रोलर्स हैं। तो Arduino ऊनो में या इन माइक्रो कंट्रोलर्स में बेसिकली एक चिप लगी होती है जो कि एक छोटा सा, ये आप एक कंप्यूटर मान लो, पर कंप्यूटर के अलावा माइक्रो कंट्रोलर्स में ये G P I O pins, general purpose input output pins लगी होती हैं, जिनसे हम जो सिग्नल है वो इस बोर्ड को सप्लाई कर सकते हैं या इससे आउटपुट ले सकते हैं। तो इसेंशली ये जो बोर्ड्स हैं ये कैसे काम करते हैं कि हम एक कंप्यूटर में प्रोग्राम लिखते हैं। मान लो हमने इसमें कुछ सेंसर, लाइट सेंसर लगाया एक तरफ और उसके बाद हमने एक कोई LED या लाइट लगाई, तो हम एक छोटा प्रोग्राम लिख सकते हैं कि अगर सेंसर पर जब लाइट पड़नी बंद हो जाएगी तब जो है LED ऑन कर देना। तो ये जो प्रोग्राम है ये फॉर एग्जांपल एक स्मार्ट स्ट्रीट लाइट का एक प्रोटोटाइप प्रोग्राम हो जाता है। अगर आपके पास Arduino ऊनो बोर्ड है तो तो बहुत अच्छा है, पर अगर आपके पास Arduino ऊनो बोर्ड नहीं भी है पर आप इसके बारे में सीखना चाहते हो तो Tinkercad जो है वो एक बहुत अच्छी जगह है, because Tinkercad में हमारे को Arduino ऊनो का सिमुलेटर मिल जाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको Arduino ऊनो Tinkercad के सिमुलेटर से इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। तो मैं Tinkercad की वेबसाइट पर हूँ, tinkercad.com। मैं ऑलरेडी रजिस्टर करके लॉगिन कर चुका हूँ और यहाँ जाके मैं सर्किट सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद मैं कह रहा हूँ क्रिएट न्यू सर्किट। तो ये हमारा Tinkercad का इंटरफेस है। यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं जो कि हम एज ए सिमुलेशन यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। सिमुलेटर का मतलब है कि हम इंस्टेड ऑफ रियल कंपोनेंट्स में चीज़ें बनाने के बदले हम सिमुलेटर में बनाते हैं। जैसे आपने सुना होगा कि जो पायलट्स होते हैं वो सिमुलेटर में जाके अपनी ट्रेनिंग लेते हैं, तो उसी तरीके से ये सिमुलेटर है। तो Tinkercad में बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं और इनमें से कुछ कंपोनेंट्स जो हैं वो प्रोग्रामेबल कंपोनेंट्स हैं। So for example Arduino Uno और माइक्रोबिट, ये दोनों प्रोग्रामेबल कंपोनेंट्स हैं। तो मैं यहाँ से एक Arduino Uno board drag and drop करके यहाँ पर इस प्ले एरिया में ला रहा हूँ और ये हमारा Arduino ऊनो बोर्ड है। इसमें जैसा मैंने आपको बताया कि ये जो है वो चिप है, जो कि एक कंप्यूटर की में जैसे माइक्रोचिप्स होती हैं वैसी चिप है जिसको हम प्रोग्राम कर सकते हैं। और ये इनपुट आउटपुट पिन्स हैं जिनसे हम इनपुट या आउटपुट ले सकते हैं। इसमें सेंसर्स, मोटर्स, एलईडीज़ और ये जितने यहाँ कंपोनेंट्स हैं इनमें से बहुत सारे कंपोनेंट्स यहाँ पर हम उनको लगा के इंटरनेट ऑफ थिंग्स या रोबोटिक्स इत्यादि के प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। तो सबसे जो फर्स्ट प्रोग्राम नॉर्मली इन सब बोर्ड्स में होता है वो होता है एक Blinking LED का प्रोग्राम लिखना। तो मैं वहीं से शुरुआत करता हूँ। तो ये हमारे पास जो बोर्ड है, अगर मैं इस बोर्ड को जाके यहाँ स्टार्ट सिमुलेशन दबाता हूँ तो ये इसको यहाँ पे ऐसा ये दिखा रहे हैं कि ये यूएसबी से पावर मिल गई है और पावर मिल गई है इसलिए यहाँ पर जो ऑन बोर्ड LED लगी हुई है, यानी बोर्ड में ही जो LED लगी है, इसने ब्लिंक करना शुरू कर दिया है। तो ये ऑन बोर्ड LED जो है ये एक्चुअली पिन 13 जो यहाँ पर है इससे कनेक्टेड होती है। तो अगर हम पिन 13 में एक LED लगाएंगे, जो हम अभी लगा के देखेंगे, तो वो LED भी ऑटोमेटिकली ब्लिंक करनी शुरू हो जाएगी क्योंकि वो प्री प्रोग्राम्ड LED है। और ये प्री प्रोग्राम्ड LED है, ये आप यहाँ से देख सकते हो कि अगर आप यहाँ जाके कोड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर स्क्रैच जैसा ब्लॉक बेस्ड प्रोग्रामिंग का इंटरफेस है। और इस वक्त इस बोर्ड के लिए एक डिफ़ॉल्ट प्रोग्राम लिखा गया है जो कि कह रहा है कि सेट बिल्ट इन LED, यानी ये जो बिल्ट इन LED है, set that LED to high. Electronics में हाई का मतलब होता है कि उस कंपोनेंट को जो है वो वोल्टेज सप्लाई कर दो। और उसके बाद ये प्रोग्राम कह रहा है कि वेट फॉर वन सेकेंड, यानी कि पिन को हाई करने के बाद एक सेकेंड तक पिन को हाई रखो, यानी कि एक सेकेंड तक उस पिन में जो है वो वोल्टेज सप्लाई करते रहो। और उसके बाद set the built in LED to low, यानी कि उस उसमें फिर वोल्टेज सप्लाई करना बंद कर दो और बंद करके फिर एक सेकेंड रुको। और ये प्रोग्राम जो है ये एक इनफाइनाइट लूप में है, यानी कि ये कंटिन्यूसली यही प्रोग्राम रिपीट होता रहेगा, होता रहेगा, होता रहेगा। इसीलिए जब हम यहाँ पर ये LED में जैसे ही हम ऑन सिमुलेशन ऑन करते हैं, ये वाली जो बिल्ट इन LED है ये ब्लिंक करनी शुरू हो जाती है। तो इसके बाद हम यहाँ पर अपनी एक LED ला के प्रोग्राम करते हैं और LED को हम इस Arduino बोर्ड से दो तरीके से जोड़ सकते हैं। या तो हम सीधे पिन में ही अटैच कर सकते हैं, पर जैसा मैंने एक पहले वीडियो में आपको दिखाया था ब्रेड बोर्डिंग के बारे में, तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स में ज़्यादा एलिगेंट वे है ब्रेड बोर्ड यूज़ करके। तो मैं यहाँ पर अब ये सिंपल प्रोग्राम के लिए भी एक ब्रेड बोर्ड लेके आ रहा हूँ।
तो ये हमारा अब एक ब्रेडबोर्ड है और जैसा मैंने अपने वीडियो में समझाया था कि ये जो ब्रेडबोर्ड है ये बेसिकली इसमें ये जो पॉजिटिव रेल है ये आपस में एक मेटालिक स्ट्रिप से कनेक्टेड है। सिमिलरली ये नेगेटिव रेल भी आपस में कनेक्टेड है और ये जो A A one A two B one B two ये सारे होल्स हैं ये इस तरीके से आपस में कनेक्टेड हैं। तो इस बोर्ड में हम फिर यहाँ जाकर एक LED लेकर आ रहे हैं और मैं LED को ये D3 और D4 pins में लगा रहा हूँ। D4 pin में इसकी पॉजिटिव टर्मिनल जो है वो है एनोड और D3 में इसका कैथोड, LED का कैथोड टर्मिनल है यानी नेगेटिव टर्मिनल है। और उसके बाद मैं अपने बोर्ड से, Arduino ऊनो बोर्ड से यहाँ ये पावर आउट है, तो मैं यहाँ पावर आउट से जो एक मैं 5 वोल्ट से एक आउटपुट ले रहा हूँ और इसको मैं अपनी ब्रेडबोर्ड की पॉजिटिव रेल में डाल रहा हूँ और कन्वेंशन फॉलो करते हुए नंबर 2 दबा के मैं इस वायर को रेड कर रहा हूँ क्योंकि हम वोल्टेज को रेड वायर से डिनोट करते हैं। फिर मैं Arduino बोर्ड से जो ग्राउंड पिन है वहाँ से एक और वायर पुल करके नेगेटिव रेल पे दे रहा हूँ और कन्वेंशन फॉलो करते हुए मैं 1 दबा रहा हूँ ताकि वो वायर ब्लैक हो जाए। अब ये रेल्स में जो है हमारा, इस पूरी रेल में हमारे पास ये ग्राउंड से कनेक्टेड है और ये जो रेल है ये हमारी पॉजिटिव वोल्टेज से कनेक्टेड है। अब मैं LED का पॉजिटिव टर्मिनल जो है उसको पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट, पॉजिटिव रेल से कनेक्ट कर रहा हूँ और कलर उसको उसका रेड कर रहा हूँ। और फिर मैं कैथोड यानी नेगेटिव टर्मिनल, LED के नेगेटिव टर्मिनल को जो हमारा ग्राउंड, जो हमारी रेल है उससे कनेक्ट कर रहा हूँ और उसका कलर मैं कर रहा हूँ ब्लैक, 1 दबाकर। अब अगर मैं स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो हमारी LED जली, पर LED जलने के बाद एकदम से फ्यूज़ हो गई। तो ये सिमुलेशन है इसलिए हम इस तरीके की चीज़ें ट्राई कर सकते हैं। अगर हम एक्चुअली फिजिकली कर रहे होते तो मैं ये नहीं करता। तो मैं केवल आपको ये दिखा रहा था क्योंकि ये जो LED है ये एक पर्टिकुलर करंट पे काम करती है मैक्सिमम, और अभी हम उससे कहीं ज़्यादा करंट इस पे सप्लाई कर रहे हैं। तो ये LED फ्यूज़ ना हो इसके लिए हमारे को यहाँ पर एक रजिस्टर लगाना है। तो मैं यहाँ ये पॉजिटिव वायर हटा के एक रजिस्टर लेकर आ रहा हूँ और मैं रजिस्टर को सिलेक्ट करके जो इसका रेजिस्टेंस है ये मैं ओम्स में अराउंड 180 ओम्स कर रहा हूँ। अभी ये किलो ओम्स है तो मैं 180 ओम्स कर रहा हूँ और फिर मैं स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ। तो यहाँ पे हमारी LED जो है वो लाइट अप हो जा रही है। एंड ऑफ कोर्स आप LED को सिलेक्ट करके LED का जो कलर है वो भी आप बदल सकते हो।
तो ये तो है एक सिंपल हमने Arduino Uno से एक LED जो थी उसको कनेक्ट करके उसको रजिस्टर लगाकर उसको लाइट अप कर दिया है। पर हम चाहते हैं कि जो हमारी LED है वो एक्चुअली ब्लिंक करे। अब मैं यहाँ पर पिन 13 से एक वायर ला रहा हूँ, जो कि मैं यहाँ J5 पर दे रहा हूँ और इसका मैं कलर को चेंज कर रहा हूँ। फिर मैं जो हमारी ग्राउंड की रेल है वहाँ से, ग्राउंड की रेल से मैं रजिस्टर कनेक्ट कर रहा हूँ और मैं अपनी LED इस तरीके से लगा रहा हूँ कि जो हमारी पॉजिटिव जो एनोड है LED का वो हमारी पिन 13 से कनेक्टेड है और जो हमारा कैथोड है वो थ्रू अ रजिस्टर हमारे ग्राउंड से कनेक्टेड है। और मैं दूसरी तरफ के कनेक्शंस अभी डिलीट कर देता हूँ ताकि हमें क्लियरली समझ में आए कि हम कर क्या रहे हैं। फिर मैं जो हमारी बोर्ड में ग्राउंड है, मैं ग्राउंड को लाके उसको अपनी नेगेटिव रेल से कनेक्ट कर रहा हूँ और फिर मैं स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ। तो हमारी जो LED है वो ब्लिंक अपने आप कर रही है क्योंकि इसको हमने पिन 13 से लगाया है और पिन 13 जो ऑन बोर्ड पिन है वो उससे कनेक्टेड है। और जैसा मैंने दिखाया था कि कोड में हम ऑलरेडी ये बात कह चुके हैं कि set the built in LED to high for a one one second and then set it to low for one second and इस लूप को कंटिन्यूसली रिपीट करते रहो। तो क्योंकि हमने इसको सेम उससे कनेक्ट किया है इसलिए हमारी LED ब्लिंक कर रही है। अब एक मैं फाइनल चीज़ आपको दिखा देता हूँ कि अगर हम इसको, अगर हम LED को डिफ़ॉल्ट पिन, डिफ़ॉल्ट 13 पिन से नहीं जोड़ते हुए किसी और पिन से जोड़ते हैं, तो फॉर एग्जांपल अब मैं 12 से जोड़ रहा हूँ इसको और 12 से मैं वायर लेकर आ रहा हूँ यहाँ पर पॉजिटिव जो रेल है उस पर दे रहा हूँ। तो अब अगर मैं सिमुलेशन रन करता हूँ तो हमारी ऑनबोर्ड LED तो ब्लिंक कर रही है, पर हमारी जो हमने LED लगाई है वो ब्लिंक नहीं कर रही है क्योंकि अब वो पिन 13 से नहीं कनेक्टेड है, पिन 12 से कनेक्टेड है। तो अब इसको ब्लिंक करने के लिए हमारे को एक छोटा सा कोड लिखना पड़ेगा। आउटपुट ब्लॉक को सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे सेट पिन का ब्लॉक ला रहा हूँ और सेट पिन में हमें पता है कि हमने यहाँ नंबर 12 पे अपनी LED लगाई है, तो मैं कह रहा हूँ set pin number 12 to high और फिर मैं कंट्रोल में जाके एक यही वेट की कमांड ला रहा हूँ, वेट फॉर वन सेकेंड, यानी कि पिन को हाई करके वन सेकेंड तक उस पिन को हाई रखना और फिर आउटपुट पे जाके मैं कह रहा हूँ set pin, same pin number 12 to low.
और फिर मैं कंट्रोल में जाके फिर से कह रहा हूँ कि लो करने के बाद उसको एक सेकंड तक लो रखना, यानी उसमें कोई भी वोल्टेज सप्लाई मत करना। और ये जो हमारा लूप है ये भी बाय डिफ़ॉल्ट ये इनफाइनाइट लूप है। और ये जो पहला हमारा कोड था इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ। और उसके बाद अगर मैं स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो ये हमारी LED जो है वो ब्लिंक नहीं हुई है, क्योंकि मैं पॉजिटिव रेल से जो इस जो LED का पॉजिटिव टर्मिनल था एनोड, उसको कनेक्ट करना भूल गया। तो मैं इसको स्टॉप सिमुलेशन करके यहाँ से एक वायर जो है, मैं पॉजिटिव रेल से एक वायर जो है वो एनोड पे, LED के एनोड पे दे रहा हूँ। अब मैं स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो जो हमारी LED है वो ब्लिंक कर रही है। और आप अगर इसमें और आगे थोड़ा एक्सपेरिमेंट करना चाहो तो हम यहाँ कोड में जाकर इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं फॉर एग्जांपल 0.5 सेकेंड कह देता हूँ, तो अगर मैं 0.5 सेकेंड कह के फिर सिमुलेशन चला रहा हूँ तो हमारी जो LED है वो फास्टर रेट पे ब्लिंक कर रही है। और इसी तरीके से अगर मैं इसको 2 सेकेंड्स कर देता हूँ और इसको 0.5 सेकेंड्स ही करता हूँ और स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ, तो अब ये 2 सेकेंड के लिए ग्लो करेगी और फिर केवल 0.5 सेकेंड के लिए ऑफ होगी। और इस तरीके से ये जो हमारा प्रोग्राम है ये एग्जीक्यूट हो रहा है। तो आई होप आपको इस वीडियो से समझ में आया कि Arduino जो बोर्ड है उसकी प्रोग्रामिंग Tinkercad में एज अ सिमुलेशन आप करके रोबोटिक्स और इंटरनेट ऑफ थिंग्स की दुनिया में micro-controller का क्या रोल होता है उसको बहुत आसानी से समझ सकते हो। आने वाले वीडियोस में हम Arduino Uno यूज़ करते हुए ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सर्किट्स और प्रोजेक्ट्स बनाएंगे सेंसर्स वगैरह यूज़ करते हुए।